Hello my dear students, my dear students, मैंने आप सभी को कल ही बता दिया था कि अब जो है लगातार आपकी ऑब्जेक्टिव क्लास वापस से चलती रहेगी, ताकि जो है हम लोग 30 दिसंबर तक मैक्सिमम से मैक्सिमम टॉपिक कवर करते हुए आपके सारे चैप्टर्स के my dear objective मैं करा सकूं my dear. बहुत जल्द ही my dear आप लोग के सहयोग से बहुत जल्द लाइव क्लास शुरू होने वाला है, जिसमें हम लोग ऑब्जेक्टिव की भरमार पढ़ेंगे और जितना देर हो सकेगा आप सभी के साथ रहेंगे my dear. ठीक है, शुरू करते हैं आज का क्लास। आज की क्लास में हम लोग जो देखेंगे वो जो कल पढ़ रहे थे my dear electromagnetic induction वाला चैप्टर, उसी के कुछ क्वेश्चंस। और चूंकि सिलेबस के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और अल्टरनेटिंग करंट हमारा एक ही यूनिट है, दोनों आपस में रिलेट करते हैं, इसलिए हम लोग दोनों के साथ साथ ऑब्जेक्टिव करने वाले हैं my dear. इसलिए चले शुरू करते हैं, आज के सवाल पर जाते हैं। If number of turn in primary and secondary coil, देखिए my dear ये जो क्वेश्चन आपको दिया गया है ये ट्रांसफार्मर का क्वेश्चन है। नॉर्मली ट्रांसफार्मर जो होता है वो टॉपिक आपके इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का पार्ट होता है, लेकिन चूंकि उसमें हम लोग अल्टरनेटिंग करंट का इस्तेमाल करते हैं इसलिए इसे अल्टरनेटिंग करंट के बाद लगभग पढ़ाया जाता है। ठीक है, तो इसे आप अल्टरनेटिंग करंट का भी क्वेश्चन कह सकते हैं और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन का भी क्वेश्चन कह सकते हैं my dear. ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि आपको ट्रांसफार्मर दे रखा है, कौन सा ट्रांसफार्मर है, उसने आपको नाम दे रखा है my dear कि स्टेप अप ट्रांसफार्मर है और उसके प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल में टर्न N1 and N2 है। तो आपको बताना है कि किसकी संख्या ज़्यादा होगी और किसकी कम होगी, ये क्वेश्चन है कुल मिला के my dear. तो सबको पता है, क्या पता है my dear कि सर स्टेप अप जो है, अप मतलब क्या होता है, ऊपर कर देना, यानी ऊपर का मतलब बढ़ा देना। तो स्टेप अप क्या करता है, वोल्टेज को बढ़ा देता है। हमारा पीछे से जो इनपुट वोल्टेज आता है उसकी वैल्यू को आउटपुट पे बढ़ा देता है, अप कर देता है, वोल्टेज को बढ़ाने का काम करता है। तो वोल्टेज हम तब बढ़ा पाएंगे जब फैराडे के लॉ के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ टर्न्स की वैल्यू ज़्यादा होगी। जैसे आप फैराडे का लॉ जब पढ़ते हैं my dear, तो वहाँ पे हम लोग पढ़ते हैं E is equal to minus N D phi by D T, ये फार्मूला होता है हमारा। तो जितना ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न होगा उतना ज़्यादा फ्लक्स में बदलाव हम करवा सकते हैं और उतनी ही ज़्यादा आपको विद्युत वाहक बल वोल्टेज प्रोड्यूस हो सकता है my dear. इसलिए नंबर ऑफ टर्न हमको ज़्यादा रखना पड़ेगा। कब? जब वोल्टेज बढ़ाना है। तो बोला सर ये तो वोल्टेज बढ़ाता है तो आउटपुट पर वोल्टेज बढ़ेगा, यानी आउटपुट पर क्या होने वाला है, फेरों की संख्या ज़्यादा होनी चाहिए। तो आउटपुट पे क्या होगा, सेकेंडरी कॉइल होता है और सेकेंडरी कॉइल में फेरों की संख्या ज़्यादा होनी चाहिए। तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर, बोला sir answer B correct answer हो जाएगा। एन टू की वैल्यू ज़्यादा बड़ी होनी चाहिए एन वन से my dear. अगर ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर होता तो वोल्टेज हम लोग घटा देते, तो फिर हमारा आंसर क्या हो जाता, ए नंबर आंसर हो जाता हमारे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, बहुत शानदार क्वेश्चन है my dear. क्या कहता है, if a horizontal conductor is start falling freely then the potential difference between the its end is my dear. फिर से समझिए, क्वेश्चन समझिए। जब तक आप फिजिक्स के क्वेश्चन समझेंगे नहीं, आप कभी भी हमेशा ही चांसेस ज़्यादा रहेंगे कि आप गलत आंसर टिक कर देंगे my dear. तो क्वेश्चन को समझिए पहले, भले समय लग जाए कोई बात नहीं, क्वेश्चन समझिए तभी उसका जवाब दीजिए my dear. Question कहता है कि एक कंडक्टर है जिसको हॉरिजेंटल रखा हुआ है, कैसा रखा है, क्षैतिज रखा हुआ है, हॉरिजेंटल रखा हुआ है, और ये कंडक्टर फ्रीली स्वतंत्रता पूर्वक नीचे गिर रहा है, ये फ्रीली नीचे गिर रहा है, फॉल कर रहा है फ्रीली, स्वतंत्रता पूर्वक नीचे गिर रहा है। तब इसके जो दोनों एंड्स हैं, ये दोनों छोर हैं, इन दोनों छोर के बीच, दोनों एंड के बीच में विभवांतर पोटेंशियल डिफरेंस जो क्रिएट होगा वो कैसा पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट होगा my dear, ये बताना है हम सभी को। बोला सर चलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन कंसेप्ट क्या कहता है, फैराडे का लॉ क्या कहता है कि जैसे किसी कंडक्टर का अगर मैग्नेटिक फ्लक्स बदलेगा तो उसमें ईएमएफ आएगी my dear. फिर से सुनिए, जैसे इलेक्ट किसी भी कंडक्टर का, ध्यान से सुनेंगे, बहुत कॉन्सेप्चुअल बहुत शानदार क्वेश्चन है और ये आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है my dear. क्या कहता है कि कोई कंडक्टर नीचे गिरेगा तो उसके पोटेंशियल में क्या बदलाव होगा, ये हमें पता करना है। तो हम ये जानते हैं my dear कि यहाँ पे कोई मैग्नेटिक फील्ड हमको नहीं दे रखा है, हमें क्वेश्चन में कहीं नहीं बता रखा है कि चुंबकीय क्षेत्र है, बोला नहीं है बता रखा है, तो हम क्या मानेंगे, अर्थ का चुंबकीय क्षेत्र, पृथ्वी का मैग्नेटिक फील्ड तो चारों ओर है, बोला हम वही कंसिडर करने वाले हैं my dear. जब एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड हमें कुछ नहीं दिया जाएगा तो हम लोग अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब कि अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड में कोई कंडक्टर नीचे की ओर गिर रहा है, तो आप सभी को पता है जब नीचे गिर रहा है तो इसका लोकेशन क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो चेंज होने से इसमें फ्लक्स में बदलाव होगा, और जब इसके फ्लक्स में बदलाव होगा तो इसमें वोल्टेज ईएमएफ इंड्यूस्ड होता है my dear. अगर ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा तो वही पूछ रहा है जो जो विद्युतवाहक बल होगा वो कैसा होगा ये बताना है। अब बोला सर ये तो हम जान जाएंगे कि विद्युतवाहक बल उत्पन्न होगा क्योंकि ये गिर रहा है, इसका लोकेशन चेंज हो रहा है, तो इसके फ्लक्स में बदलाव हो रहा होगा। लेकिन अब विभवांतर बढ़ेगा कि घटेगा, मतलब जो पोटेंशियल क्रिएट हुआ वो बढ़ेगा कि घटेगा, इस बात का जवाब अगर आपको देना है तो आपको एक कॉन्सेप्ट पे समझना होगा। क्या कि आपने आप इक्वेशन ऑफ मोशन का कॉन्सेप्ट इस्तेमाल किया जो आप इलेवंथ क्लास में पढ़ के आए हुए हैं my dear, कि यहाँ पे जो आपका ये आपका कंडक्टर है वो रेस्ट पोजीशन में है, लेकिन जैसे ये गिरना शुरू होगा, गिरना शुरू होगा, अर्थ के एक्सेलरेशन के कारण, पृथ्वी के एक्सेलरेशन यानी कि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण के कारण क्या होगा, गुरुत्वाकर्षण गुरुत्वीय त्वरण के कारण क्या होगा, ये नीचे की ओर गिरेगा और एक्सेलरेशन आएगा। इसका मतलब क्या है, इसकी वेलोसिटी में बदलाव होगा। सबको पता है कि एक्सेलरेशन कब आता है, जब वेलोसिटी में बदलाव होता है my dear. इसका मतलब my dear जब ये नीचे गिरेगा तो इसकी वेलोसिटी लगातार तेजी से बढ़ती चली जाएगी। यहाँ पे जो वेलोसिटी है वो जीरो है, लेकिन जैसे जैसे वेलोसिटी नीचे गई और बढ़ेगी, गेंद गिरेगी, ये ये कंडक्टर गिरेगा, वैसे वैसे इसकी वेलोसिटी में बढ़ोतरी होती चली जाएगी, यानी वेलोसिटी बढ़ेगा। यानी कि वेलोसिटी बढ़ने का मतलब ये हुआ my dear कि ज़्यादा तेजी से इसका फ्लक्स चेंज होगा। जितनी तेजी से कंडक्टर नीचे गिरेगा उतनी ही तेजी से इसके कंडक्टर पोजीशन में बदलाव होगा। इसका मतलब कि उतना ही तेजी से फ्लक्स चेंज होगा, और जितना तेजी से फ्लक्स चेंज होगा उतना ही ज़्यादा ईएमएफ इंड्यूस्ड होता है my dear. आया बात समझ में? फ्लक्स में जितनी तेजी से बदलाव होगा, यानी कम समय में ज़्यादा फ्लक्स का बदलाव होगा तो ईएमएफ क्या होगा, ज़्यादा होगा, वोल्टेज का मान ज़्यादा होगा my dear. इसलिए अगर वो कंडक्टर नीचे की ओर गिर रहा है तो उसकी वेलोसिटी चेंज हो रही है, वेलोसिटी लगातार चेंज नहीं हो रही है बल्कि बढ़ रही है, इसीलिए my dear flux में भी तेजी से बदलाव बढ़ जाएगा और इसीलिए जो वोल्टेज उत्पन्न हो रहा होगा उसकी वैल्यू इंक्रीज कर जाएगी। तो हमारा आंसर क्या होगा कि सर जो पोटेंशियल उत्पन्न हुआ है वो क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा my dear. तो ये शानदार कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन था जो कि आईआईटी लेवल का क्वेश्चन है, वो आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर my dear. My dear students, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हम लोग कहता है कि if L is inductance, R is resistance and C is capacitance, then the dimension of L by R and R into C. तो देखिए my dear, इसका जो डायमेंशन आपको पूछा जा रहा है कि L by are का बीमा बताना है और R into C का बीमा बताना है, जहां पे L हमारा प्रेरकत्व है, आर प्रतिरोध है और सी धारिता होती है संधारित्र की। तो अगर किस क्वेश्चन का अगर जवाब देना है तो आपको पता होना चाहिए पहले से ही कि एल बाई are और आर इंटू सी दोनों का जो डायमेंशन हम लोग मल्टीप्लाई करके वैल्यू रखेंगे, जब आप L का डायमेंशन R का डायमेंशन रखेंगे और R और यहाँ C का डायमेंशन आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो दोनों ही डायमेंशन जब आप मल्टीप्लाई करते हैं, ये L और R का डिवीजन करते हैं तो भी आपको सिर्फ टाइम मिलता है, और जब R into सी जब कराते हैं तब भी हमें टाइम ही मिलता है। दोनों केस में हमें सिर्फ क्या मिल जाए, सिर्फ टी मिलता है my dear, बाकी एम और एल नहीं आते हैं, कैंसिल आउट हो जाते हैं एल बाई are में भी और आर इंटू सी में भी my dear. तो इस हिसाब से अगर हम डायमेंशन सेट किया जाए तो कितना होगा ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तो अब बोला कि सर केवल टी तो ऐसा ऑप्शन में नहीं है, एम एल के फॉर्म में हमें दे रखा है, तो एल बाई are का डायमेंशन टी और आर इंटू सी का डायमेंशन टी होता है, दोनों का डायमेंशन क्या होता है, टी ही होता है। अगर किसी को निकालना है तो आप एल का डायमेंशन और आर का डायमेंशन रखेंगे, डिवाइड करेंगे, आपको टी मिलेगा, और आर और सी का डायमेंशन आपस में मल्टीप्लाई करवाइएगा तो भी आपको टी मिलेगा। तो बोला सर केवल टी नहीं दे रखा है लेकिन सबका पावर लगा के रखा है, तो बोला सर एम नहीं होगा और एल भी नहीं होगा, तो जो नहीं होता है उसका पावर हम लोग जीरो लगा देते हैं। तो बोला सर एम नहीं है तो एम का पावर जीरो लगाइए, एल नहीं है तो एल का पावर जीरो लगाइए, लेकिन टी तो है, बोला टी का पावर वन होना चाहिए। तो बोला ऐसा ऑप्शन खोजिए, तो बोला सर कहाँ ऐसा ऑप्शन दे रखा है, बोला सर यहाँ तो टी जीरो कर दिया, बोला ये होगा ही नहीं, ये देखिए यहाँ टी है लेकिन यहाँ वन कर दिया, बोला ये भी नहीं, यहाँ देखेंगे, ये देखिए, ये देखिए my dear option number D आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एम एल जीरो है, इसमें भी एम एल जीरो है, यहाँ भी केवल टी बच रहा है, यहाँ भी केवल टी बच रहा है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, आंसर डी हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको ये क्वेश्चन याद रखना है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन आपको याद रखना है। हॉट वायर एमीटर से हम लोग क्या मापते हैं, हॉट वायर एमीटर से क्या मापते हैं, क्वेश्चन आपको याद रखना है। Alternating current AC, alternating current प्रत्यावर्ती धारा का कौन सा मान हम लोग मेजर करते हैं हॉट वायर एमीटर की सहायता से। बोला सर जो एमीटर होता है, एमीटर, इसका उपयोग हम लोग धारा नापने के लिए करते हैं, पर वही तो कह रहा है कि अगर हॉट वायर एमीटर अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो क्या चीज़ मेजर करेंगे अल्टरनेटिंग करंट का। बोला सर अल्टरनेटिंग करंट में आरएमएस मान भी होता है, उसका एवरेज मान भी होता है, मैक्सिमम मान होता है। अल्टरनेटिंग करंट के केस में my dear ये तीनों वैल्यू होती है। अल्टरनेटिंग करंट के पास एक मैक्सिमम वैल्यू भी होती है, एवरेज वैल्यू भी होती है और आरएमएस वैल्यू भी होती है, पर हमें हमेशा आरएमएस से ही मतलब होता है my dear. Maximum हमें हम आरएमएस से हम आरएमएस करंट ही कैलकुलेट करेंगे, आरएमएस वोल्टेज ही कैलकुलेट करेंगे। हम सिंपली अगर हम बोलते हैं कि भाई सर्किट में 50 एम्पियर करंट बह रही है, मतलब हम लोग मानते हैं कि भाई आरएमएस करंट बह रही है my dear. क्यों? क्योंकि अल्टरनेटिंग करंट लगातार बदलता रहता है, बदलता रहता है, बदलता रहता है। फिर इसकी एक सर्टेन वैल्यू हम लोग बताते हैं आरएमएस के फॉर्म में, जो उसकी रियल वैल्यू के काफ़ी नज़दीक होती है, इसलिए हम लोग आरएमएस वैल्यू बात करते हैं। तो हॉट वायर एमीटर क्या मेजर करेगा?
RMS root mean square, वर्ग माध्य मूल मान। क्या निकालते हैं? वर्ग माध्य मूल मान निकालते हैं। किसका किसका मेजर करते हैं वर्ग माध्य का, वर्ग मूल माध्य मान का my dear, किसका? अल्टरनेटिंग करंट के प्रत्यावर्ती धारा के my dear. तो आंसर क्या होगा? I R M S measure करते हैं, प्रत्यावर्ती धारा के आर एम एस मान का मेजर किया जाता है, वर्ग माध्य मूल मान का मेजरमेंट किया जाता है। किसकी सहायता से? हॉट वायर एमीटर की हेल्प से my dear. फिर बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में चलते हैं my dear, और क्वेश्चन क्वेश्चन कर लेते हैं। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे my dear, अगले शानदार क्वेश्चन पे बढ़ रहे हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, what is the use of choke coil in the circuit. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है एग्जाम के व्यू से कि चोक कॉइल क्या होता है my dear. ये एग्जाम में दो नंबर के क्वेश्चन में अक्सर पूछा जाता है कि चोक कॉइल क्या होता है और इसका यूज हम लोग सर्किट में क्यों करते हैं my dear, या रेजिस्टेंस के साथ उसकी तुलना की जाती है कि क्यों हम उसके स्थान पे चोक कॉइल का इस्तेमाल किया जाता है। इस किसी चोक कॉइल का इस्तेमाल एक प्रतिरोध के जगह पे क्यों करते हैं, यानी कि एक, एक अल्टरनेट रूप है रेजिस्टेंस का, यानी कि रेजिस्टेंस के जगह पे हम इसका इस्तेमाल कर ही क्यों रहे हैं। ये क्वेश्चन एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है सब्जेक्टिव टू मार्क्स के क्वेश्चन में, इसलिए चोक कॉइल को जानना काफ़ी इंपॉर्टेंट है my dear. तो ये देखेंगे क्वेश्चन क्या कहता है आपसे ऑब्जेक्टिव में कि परिपथ में चोक कुंडली का क्या उपयोग होता है। अभी मैंने आपको समझाया कि चोक कॉइल जो होता है वो एज अ रेजिस्टेंस यूज होता है, ठीक। रेजिस्टेंस के जगह पे हम लोग चोक कॉइल का इस्तेमाल करते हैं ट्यूब के अंदर। जो बड़ा वाला मरकरी एलईडी होता है आपके घर में, जो मरकरी लाइट होती है आपके घरों में, उसमें हम लोग चोक कॉइल का इस्तेमाल करते हैं my dear, ठीक है। तो क्यों करते हैं, मैंने बताया रेजिस्टेंस के जगह पे करते हैं। रेजिस्टेंस क्या करता है? रेजिस्टेंस रुकावट पैदा करता है किसके रास्ते में? करंट के बहाव में, करंट के फ्लो में रुकावट कौन करता है? बोला सर रेजिस्टेंस। तो यही काम कौन करता है? चोक कॉइल भी सेम काम करता है my dear. बशर्ते चोक कॉइल का इस्तेमाल हम लोग इसलिए करते हैं क्योंकि चोक कॉइल जो होता है, देखिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन है टू मार्क्स का, पढ़ा रहा हूं ऑब्जेक्टिव, लेकिन साथ में आपको सब्जेक्टिव भी बता रहा हूं my dear दो नंबर के क्वेश्चन में। तो क्यों इस्तेमाल करते हैं? इसलिए करते हैं कि रेजिस्टेंस जो होता है वो हीट जनरेट करता है ज़्यादा, आपकी एनर्जी जो है वो ज़्यादा लॉस हो जाती है हीट के फॉर्म में। हम नहीं चाहते हैं कि उष्मा जनरेट हो, हम ज़्यादा चीज़ें गर्म हो जाए, हमारा एनर्जी लॉस हो जाए, इसलिए चोक कॉइल का इस्तेमाल करते हैं जो पावर एनर्जी ज़्यादा लॉस नहीं होने देता है my dear, और करंट को भी रोक देता है। करंट को कम करेगा हमारा चोक कॉइल, लेकिन साथ ही कम करने के साथ एनर्जी लॉस नहीं होने देता है। और हम तो यही चाहते हैं कि करंट हमारे अकॉर्डिंग फ्लो भी करे, हमारा डिवाइस जले भी नहीं my dear, और जो एनर्जी है वो लॉस भी ना हो my dear. हम तो यही चाहेंगे। तो यही काम करता है चोक कॉइल आपका कि बिना एनर्जी में लॉस किए, बिना पावर में लॉस किए करंट के वैल्यू को कम कर देता है, जो कि रेजिस्टेंस नहीं करता है my dear. इसका मतलब कि क्या करेगा ये, क्या करेगा my dear चोक कुंडली करंट की वैल्यू को क्या करेगा, डिक्रीज। ये जो साइन बना हुआ है ऊपर की ओर मैंने इंक्रीज कर देगा और ये नीचे की ओर मतलब डिक्रीज करने का। तो धारा के मान को क्या करता है चोक कॉइल my dear, कम करता है। क्या करता है, धारा के मान को कम करता है, क्योंकि ये एज अ रेजिस्टेंस हम लोग यूज करते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि which of the following is not a type of energy loss in transformer, यानी कि जो ट्रांसफार्मर में कई तरह के ऊर्जा लॉस होते हैं, जिसमें कई तरह के ऊर्जा लॉस होते हैं, उसमें कौन सा ऐसा लॉस है जो नहीं होता है। ध्यान से देखिए, क्वेश्चन में एक शब्द है नॉट, नहीं, और बहुत बच्चों के साथ सिली मिस्टेक होता है, ये नॉट शब्द उनके आंख से दिखेगा ही नहीं और क्वेश्चन गलत करके आ जाते हैं फटाक से my dear. तो ध्यान देखेंगे कि क्वेश्चन में क्या है कि कौन सा लॉस इसमें से नहीं होने वाला है my dear. तो अगर आपने ट्रांसफार्मर वाला वीडियो देखा हुआ है मॉर्निंग क्लास में तो आपको अच्छे से पता है कि सर कॉपर लॉस भी होता है, आयरन लॉस भी होता है, हिस्ट्रेसिस लॉस भी होता है। तो बोला सर ये तीनों लॉस तो होबे करते हैं, तीनों लॉस होता है। आप कॉपर का तांबे का तार लगाया गया है my dear, तो तांबे के तार में जो एनर्जी लॉस होगी उसको कॉपर लॉस बोल दिया। आयरन बोला सर जो कोर होता है वो आयरन के सॉफ्ट आयरन का बना होता है तो उसमें भी एनर्जी लॉस होती है, तो बोला आयरन लॉस भी होगा my dear. और हिस्ट्रेसिस लॉस भी होता है my dear, magnetisation की वजह से एनर्जी लॉस वहां भी होता है, तो हिस्ट्रेसिस लॉस भी होता है। बोला तीनों तो होता है, बोला पर अगर तीनों होता है और क्वेश्चन में कह रहे हैं कौन नहीं होता है, तो बोला सर तीनों होगा, तो फाइनली हम आंसर किसको टिक करेंगे, नॉन ऑफ these को। बहुत कम ही ऐसे क्वेश्चन होते हैं जिसका आंसर नॉन ऑफ these होता है, पर हम अगर पता होगा कि भाई copper loss, iron loss, hysteresis loss तीनों तरह के लॉस होते हैं, तांबे का भी लॉस, तांबा का लॉस, लोहा का लॉस, ये तांबा और लोहा लॉस नहीं होते हैं my dear. तांबे में ऊर्जा का नुकसान और कॉपर में, ये आयरन में लो एनर्जी का लॉस होता है my dear. लेकिन कहने के लिए हम लोग आयरन लॉस और कॉपर लॉस नाम देते हैं, इस बात का आप ख्याल रखेंगे my dear, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, नॉन ऑफ these हो जाएगा, क्योंकि ये तीनों जो लॉस होते हैं ट्रांसफार्मर में। तो ये क्वेश्चन मैंने आपको इसलिए बताया ताकि दो नंबर में क्वेश्चन आता है my dear कि write energy losses in transformer, transformer में कौन कौन सी ऊर्जा नुकसान होता है उसका नाम लिखना होता है, उसके बारे में एक लाइन लिखना होता है my dear. तो आप वहां पे तीनों जो है लिख देंगे। तो दो नंबर का क्वेश्चन भी बन गया ये, और ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बन गया my dear. तो इसलिए हर तरीके से आपका प्रिपरेशन हो रहा है my dear. Next question पे आते हैं, आज के लिए आखिरी क्वेश्चन, सातवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या होता है। सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है हमारा, ये चोक कॉइल is, चोक कुंडली होता है, बोला क्या होता है my dear, चोक कुंडली क्या होता है ये बताना है। तो क्वेश्चन कर रहे हैं क्या ये इंडक्टर होता है, क्या रेजिस्टेंस होता है, कि क्या एक कैपेसिटर होता है, क्या संधारित्र है ये, क्या प्रतिरोध है ये, या फिर क्या एक प्रेरकत्व है या प्रेरक है my dear ये। तो my dear मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि चोक कॉइल का इस्तेमाल रेजिस्टेंस के जगह पर किया जाता है। इसका मतलब रेजिस्टेंस तो नहीं है, काम वही कर रहा है, लेकिन रेजिस्टेंस तो ये नहीं है, क्योंकि अगर रेजिस्टेंस ही होता तो इसका नाम काहे के लिए अलग रखते हैं। आ रहा है बात समझ में? तो आप चोक कॉइल रेजिस्टेंस से अलग है, काम दोनों का सेम है कि हमको करंट को रोकना है, तो रेजिस्टेंस होगा नहीं तो करंट कैपेसिटर क्या करेगा, कैपेसिटर तो चार्ज को स्टोर करता है my dear. तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, इंडक्टर आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इंडक्टर। सिंपली आप याद भी रखेंगे कि जो चोक कॉइल होता है my dear, वो चोक कॉइल, वो चोक कॉइल क्या होता है my dear, L R circuit होता है। कौन सर्किट होता है, एल आर सर्किट। अगर आप पढ़े हुए हैं अल्टरनेटिंग करंट तो आप सभी को पता होगा कि चोक कॉइल मैंने वहां पे पढ़ा रखा है। चोक कॉइल एक एल आर सर्किट होता है जहां पे आर का मान बहुत बहुत कम नेग्लिजिबल होता है, इसीलिए मोस्ट केसेस में हम लोग एल आर सर्किट को यहाँ पे एल सर्किट नाम देते हैं। क्या देते हैं, एल सर्किट। इसका मतलब हम अगर ये कह दें कि चोक कॉइल एक सिंगल एल सर्किट है तो गलत नहीं होगा। आर होता है लेकिन उसकी वैल्यू एल की तुलना में नेग्लिजिबल होती है, इसीलिए एल आर सर्किट होते हुए भी चोक कॉइल को हम लोग एल सर्किट मानते हैं। My dear ये था आज का ऑब्जेक्टिव सेशन my dear. कल हम लोग वापस से मिलेंगे के जबरदस्त ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के लिए आने ही वाला है। यूं समझ लीजिए कि आपके एग्जाम में आ ही रहा है। वो सारे क्वेश्चन अल्टरनेटिंग करंट के हम लोग कल करेंगे my dear. आशा करता हूं आपको आज सारे क्वेश्चन समझ में आए होंगे और वीडियो को आप शेयर अपने दोस्तों तक जरूर पहुंचाएंगे। मिलते हैं कल की क्लास में।